नमस्कार, टाटा ipl 2024 match number 9 RR vs DC, इस बारे में हम लोग बात करेंगे, लेकिन उससे पहले हम शशांक जी से जानना चाहेंगे कि कल का मैच का लुत्फ वो कैसे उठाए। शशांक जी।
मैच मैं देख नहीं पाया लाइव, मगर मैच के बारे में थोड़ी थोड़ी जानकारी बीच बीच में ले रहा था और जब देखा कि यहाँ तो भाई रिकॉर्ड ब्रेक हो गया है, दो सौ सतहत्तर रन एक वनडे का स्कोर है और जो कि हैदराबाद ने कर दिखाया है, तो गजब का मैच रहा है।
जी। हम्म हम्म। जी हाँ। जी।
और उसका पीछा भी जो है टीम ने किया है, बखूबी किया है मुंबई ने, दो सौ छियालीस पाँच विकेट पे।
जी हाँ।
तो टक्कर की बात करें तो यहाँ पर तो फासला है, मगर फिर भी दो सौ का आंकड़ा जब पार होता है तो कोई भी टीम जब चेस करती है और दो सौ पार करती है तो कहेंगे कि टीम ने कोई खराब प्रदर्शन नहीं किया, लेकिन हार जीत तो लगा रहता है, कोई किसी को हारना ही है।
हम्म हम्म हम्म। जी। कल माहौल बना, जबरदस्त इमोशन भी रहा, खिलाड़ियों ने जान झोंक दी और टारगेट का पीछा करते हुए मुंबई को हार का सामना करना पड़ा। आज वैसा ही एक मैच लेकर आ रहे हैं हम लोग शाम साढ़े सात बजे rr vs dc का। ये मैच जो है आज शाम साढ़े सात बजे खेला जाएगा सवाई मानसिंह स्टेडियम जयपुर में। तो शशांक जी से जानना चाह रहे हैं कि आरआर एक बार जीत करके आ रही है और वहीं दिल्ली एक बार हार करके आ रही है, कैसा इन दोनों के बीच में आज का परफॉर्म रहेगा?
आ, अभी तक का जितना मैच हुआ है ना, आठ मैचेस में, अब जैसा मैंने देखा है, सभी ने देखा है कि होम ग्राउंड का फायदा मिल रहा है टीमों को, जो
हम्म, हम्म। जी, मतलब कि अब तक की जितने भी मैचेस खेले गए हैं सब होम ग्राउंड में।
हाँ, और वो जीत रही है टीम।
जी जी।
तो वह जयपुर में है बोले तो राजस्थान, और राजस्थान ऑलरेडी एक मैच जीत रही है, जीत कर आई है, और दिल्ली पिछड़ी हुई है, उसका अभी भी पॉइंट टेबल में ना मतलब आया नहीं पॉइंट, जीरो।
हम्म हम्म। जी। हम्म हम्म।
तो ये एडवांटेज राजस्थान रॉयल्स को मिल सकता है, लेकिन फिर तो क्रिकेट है, क्रिकेट तो अलग ही मैच है, कहा नहीं जा सकता कि कौन बाजी मार लेगा।
हम्म हम्म। जी। जी। हम्म हम्म।
अब मैच देखेंगे तो पता चलेगा। लेकिन अगर हम बात करें दोनों टीमों की, हम लोग पहले भी बात कर चुके हैं दोनों टीमों की जो हालत है, यहाँ पे प्लेइंग इलेवन की हम बात करते रहे हैं, कौन कैसा खेल रहा है, फॉर्म में कौन सा खिलाड़ी है। तो दोनों टीमों की अगर बात करें, संजू सैमसन राजस्थान की तरफ से अच्छा एक भरोसेमंद और टैलेंटेड प्लेयर है, विकेट कीपर कैप्टन, हाँ बैट्समैन है और कैप्टन है, विकेट कीपिंग कर रहे हैं जैसे धोनी करते हैं।
जी हाँ। और एज ए कैप्टन भी खेल रहा है।
ऋषभ पंत भी वही है, वो भी विकेट कीपर है, कैप्टन कैप्टन।
और एज ए कैप्टन खेल रहे हैं।
तो ये विकेट कीपर कैप्टन दोनों की अभी भिड़ंत होने वाली है, तो कैसा होगा अगर ऋषभ पंत चल गए तो वो भी धमाका कर सकते हैं।
<laughs> हम्म हम्म। अच्छा शशांक सर, आपसे हम ये जानना चाह रहे हैं कि पॉइंट टेबल्स के बारे में अगर देखा जाए तो अभी कौन सी टीम सबसे आगे पॉइंट में है?
नो डाउट सीएसके, सभी लोग जानते हैं।
जी हाँ।
और सीएसके का इस बार का प्रदर्शन पिछली बार की तरह ही उसी को लेके चल रही है। मुझे लग रहा है कि उसको दोबारा वो कंटिन्यू कर रहे हैं।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
और इस बार तो और भी कुछ टैलेंटेड प्लेयर जुड़ गए हैं, है ना।
जी जी जी।
मुस्तफिजुर रहमान जैसा एक बॉलर है जो बहुत ही किफ़ायती रहता है और विकेट टेकिंग बॉलर है।
हम्म हम्म।
इसके अलावा जो ऋतुराज गायकवाड़ वो अपना दिखा ही रहे हैं। उसके अलावा कुछ और प्लेयर जो शिवम दुबे, शिवम दुबे जिस तरह से और रचिन रवि, रविंद्र, ये सारे जो प्लेयर इस बार जुड़ गए हैं ना, युवा प्लेयर, तो बड़ा गजब का प्रदर्शन इनका अब तक का रहा है।
जी जी। रविंद्र।
और अगर हम रन औसत की बात, इसकी भी बात करें, अगर हम ये लोग का जो अब एवरेज होता है वो उसमें भी बहुत आगे जा रहे हैं लोग।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। जी, आरआर और डीसी आमने सामने 27 टाइम्स भिड़ चुकी है और जिसमें आरआर 14 बार जीती है और दिल्ली 13 बार। तो दोनों ऐसी टीमें हैं जो बखूबी एक दूसरे को मात दे सकती है। लेकिन आज अगर बात किया जाए आरआर का लाइनअप को लेकर के, तो जैसे हम लोग जानते हैं कि यशस्वी जायसवाल और जॉस बटलर, ये दो ऐसे खिलाड़ी हैं, ऐसे माहिर खिलाड़ी हैं।
हम्म। हम्म।
अभी यशस्वी जायसवाल की भी अगर बात करें तो ये वो यशस्वी जायसवाल नहीं है जो पहले खेला करते, ये अभी मैच्योर हो चुके हैं थोड़ा। तो इनके बारे में थोड़ा बताइए। और एक चीज़ हम आपसे जानना चाह रहे हैं कि दिल्ली के जो बॉलर है, अभी ऐसा न्यूज़ आ रहा है कि ऑनरिक नॉर्किया अभी टीम में जुड़ने वाले हैं, तो दिल्ली का बॉलिंग टीम I think थोड़ा सा मजबूत होगी। और ऐसा देखा गया है कि कुलदीप यादव, जाहिर रिचर्डसन और ऑनरिक नॉर्किया ने जॉस बटलर, संजू सैमसन और यशस्वी जायसवाल को भी दो-दो बार आउट कर चुकी है। तो इस पर आप क्या कहना चाहेंगे?
ये सब का एडवांटेज तो रहेगा।
जी।
एक होता ना कि एक मनोवैज्ञानिक दबाव पड़ता है।
हम्म हम्म।
कोई बॉलर अगर किसी को कई बार आउट कर चुका है ना, तो जब मैच होता है अगली बार, तो वो मनोवैज्ञानिक एक प्रेशर बना रहता है, आउट होने के बड़े चांसेस रहते हैं।
जी। हम्म हम्म। जी। हम्म हम्म।
तो यहाँ भी कुछ ऐसा दिखने को मिल सकता है।
और सामने की टीम जो डीसी, डीसी है, दिल्ली कैपिटल्स है, इसमें भी जो आरआर राजस्थान के जो बॉलर है उसमें भी हावी पड़े हैं दिल्ली की। तो लेकिन अभी पिच की अगर बात करें तो पिच जो है ऐसा कहा जा रहा था, जैसे कल का मैच भी कहा जा रहा था कि नहीं ये कुछ एवरेज स्कोर बनने वाला है 150 टू 160 या 70 के बीच में, लेकिन ऐसा हुआ नहीं, जबकि 277 रन बन गए। तो pitch report अगर pitch report की अगर बात करें तो pitch report neutral बताया जा रहा है, जिसमें बैट्समैन, पेसर और स्पिनर सभी को मदद मिलने वाली है। लेकिन अभी जिस तरह से पिच क्यूरेटर ने पिच को बनाया है सपाट, उसमें तो अभी तक ऐसा लगा है कि बल्लेबाजे को ही मिल रहा है मदद।
ज़्यादातर तो अभी जितने मैचेस हुए हैं सब हाई स्कोरिंग मैचेज ही हुए हैं और सब में टक्कर भी हुई है।
जी जी। हम्म हम्म।
ऐसा नहीं है कि बहुत ज़्यादा रनों से पिछड़ के हार रही है टीम।
जी।
सिर्फ अगर बात करें हम ये सीएसके के साथ जो गुजरात का हुआ उसमें बड़ा अंतर से सीएसके ने जीता, तो बाकी मैचेस जो नेक टू नेक हो रहा है, मतलब करीब पहुंच जा रहे हैं।
जी। हम्म हम्म। जी जी। हम्म हम्म।
तो कोई किसी भी टीम को हम अभी शुरुआती दौर है इसलिए किसी भी टीम को हम कमज़ोर नहीं आंक सकते हैं।
हम्म हम्म।
कौन टीम फिर आगे के मैचों में बाजी मारेगा। और हम लोग देखते आए हैं, मुंबई की अगर बात करें, अभी मुंबई का सबसे अगर बुरा हाल है क्योंकि अभी भी बोनी भी नहीं हुई है, एक भी मैच नहीं जीती है मुंबई।
हम्म। हम्म।
और एक बात है, मुंबई पिछली बार रोहित शर्मा के हाथों था, कमान उनके हाथ, इस बार फिर गुजरात जिसने वो 2022 में जीता खिताब, वो हार्दिक पांड्या उधर चले गए, लेकिन टीम की हालत अभी शुरुआती दौर में वही दिख रही है।
जी। हम्म हम्म।
तो कहा नहीं जा सकता मुंबई आगे के मैचों में अगर अच्छा प्रदर्शन करता है तो फिर वो पॉइंट टेबल पे आगे बढ़ सकता है।
जी जी।
और ये होता ही रहेगा, जिस तरह से मैचेस होते रहेंगे पॉइंट्स टेबल में फेरबदल होता रहेगा।
हम्म हम्म।
कभी कोई वन जैसे सीएसके अभी है, सीएसके का कोई मैच अगर हार जाते हैं और पिछले जो उसके नीचे जो है, जैसे कि अभी अगर पॉइंट्स टेबल की बात करें तो अभी आरआर उसके पीछे है राजस्थान, और राजस्थान अभी अगर आज का मैच जीत जाता है तो उसका भी चार पॉइंट हो जाएगा, है ना।
जी, और राजस्थान के लिए तो घर की बात है।
घर की बात है तो चांसेस ज्यादा लग रहे हैं। फिर भी अगर मैच बड़े अंतर से राजस्थान जीतता है तो हो सकता है फिर पॉइंट टेबल पे फर्स्ट में आ जाए राजस्थान, लेकिन चांसेस बहुत कम दिख रहे हैं क्योंकि बहुत अंतर है।
जी जी। जी।
तो इस नाते ऐसा होगा। अभी मैचेस बहुत हैं, शुरुआती ये है मैच का, टूर्नामेंट का, इसलिए अभी ज़्यादा कुछ हम लोग संभावना ही व्यक्त कर सकते हैं, पक्के तौर पर हम लोग नहीं कह सकते हैं कि क्या होने वाला है।
हम्म हम्म। जी।
लेकिन एक कुछ चीज़ें उभर कर सामने आई है, कुछ कुछ प्लेयर जो है ना वो आ गए हैं, नज़र में चढ़ गए हैं कि ये प्लेयर अच्छा कर रहा है, अच्छा है ना।
जी जी। जी, तो दिल्ली कैपिटल्स की अगर बात करें तो आप ओपनिंग में आ रहे हैं आपका डेविड वार्नर और मिचेल मार्श, तो ये दोनों ही ऑस्ट्रेलियन खिलाड़ी है, तो इसके बारे में आप पिछले पिछला जो मैच था उसमें कुछ ज़्यादा अच्छा प्रदर्शन नहीं कर पाए ये दोनों खिलाड़ी।
हम्म। हाँ हाँ।
आप चाहते हैं कि इसमें जो ओपनिंग जोड़ी है इन लोगों डेविड डेविड वार्नर और मिचेल मार्श थोड़ा अच्छा से कमबैक करें?
अब तो भाई दोनों ही तो लीजेंडरी प्लेयर है।
जी।
अब अगर फॉर्म आ गया वापस तो ये तो पटाखे फोड़ेंगे, फिर वो स्टेडियम से बाहर भी बहुत गेंदें नजर आ सकती हैं।
जी जी। हम्म हम्म।
डेविड वार्नर को क्या हम उनके बारे में कहें।
जी।
हाँ, लेकिन भाई गर्दिश में जब सितारे होते हैं ना किसी प्लेयर के, तो फॉर्म में नहीं रहते तो फिर यही हाल होता है, टीम फिर पिछड़ती चली जाती है।
जी।
कहना मुश्किल है ये, लेकिन हाँ।
शे शे होप वेस्ट इंडियन खिलाड़ी है जो वेस्ट इंडीज से आते हैं।
हम्म।
पिछला मैच में देखा हमने शे होप अच्छा खेला था, लेकिन अब ऐसा लग रहा है कि शे होप शायद इस मैच में आ, नहीं खेलने वाले हैं, उसके जगह पे यश धूल खेलेगा जो कि इंडियन एक यंग टैलेंट है और बहुत ही अच्छा खिलाड़ी है।
हम्म।
तो यंग यंग टैलेंट अभी देख रहे हैं, जैसे अभिषेक शर्मा आ, कल का मैच में देखिए सोलह बॉल पे पचास जड़ दिया, तो यंग यंग टैलेंट अभी सामने आ रहे हैं।
हाँ।
तो आप आपके नज़र से यंग टैलेंट को आप कैसे देखना चाह रहे हैं इस आज?
यस, एक दूसरे के देखा देखी इंस्पायर हो रहे हैं लोग।
जी जी।
और यश धुल के बारे में भी ये कह सकते हैं हम, हो सकता है आज वो पिछले मैच को देखे, अभिषेक शर्मा ने जिस तरह से कमाल कर दिया, अगर यश धुल किसी तरह वो शुरुआती दौर में थोड़ा संभल के खेले, दो चार गेंद खेले, उसके बाद फिर वो आए, तो हो सकता है वो भी कुछ करे धमाका।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। जॉस द बॉस बटलर के बारे में आप थो, आपसे थोड़ा जानना चाहेंगे, क्योंकि उनका जो रिसेंट मैच था उसमें कुछ खास कर नहीं पाए। इस मैच में आप क्या उम्मीद लगाना चाहेंगे?
इस मैच में उम्मीद करें कि बहुत अच्छा करें आज, आ, उनसे उनके बैट से कुछ अच्छे रन नजर आए, इवन हाफ सेंचुरी मारे।
जी। जी जी अच्छा। चलिए हम लोग उम्मीद करते हैं कि जॉस बटलर का आज हाफ सेंचुरी आ जाए, क्योंकि शशांक सर ने आज प्रिडिक्शन किया है कि उनका हाफ सेंचुरी आने वाला है।
और दिल्ली के तरफ से अगर ऋषभ पंत चल गए, ऋषभ पंत का मैं थोड़ा थोड़ा फैन हूँ, उस जिस तरह से बैट घुमाते हैं, चलाते हैं और जिस तरह से ताकत है उनकी, और लेफ्ट हैंडर हैं, विकेट कीपर हैं, तो बॉल को परखते हैं।
जी। हम्म हम्म। जी जी। हम्म हम्म।
अगर वो शुरुआत, अगर मैं टॉस मान लो जीत जीत गए और बॉलिंग ली तो पूरे दौरान वो विकेट कीपिंग करेंगे, गेंद पर नजर रहती है, तो इस वो उसका हेल्प मिलता है विकेट कीपर बैट्समैन को।
जी। अच्छा शशांक जी, टॉस के ऊपर अगर एक नज़र डालें तो अ, अ, ऐसा चल रहा है कि होम ग्राउंड में जो टीम जो टीम खेल रहा है उसको ज़्यादा मदद मिल रहा है, तो टॉस पे अगर नज़र डालें तो कोई टीम पहले बैटिंग या बॉलिंग करना चाहेगी?
हम्म। अब इस पिच की क्या हालत है, इस उसके बारे में उतना तो मैं विशेषज्ञ हूँ नहीं, लेकिन ज़्यादातर ये कोई फ़र्क नहीं पड़ता है कि कौन सा टीम जो है बाद में खेलेगी, पहले खेलेगी, या तो दोनों तरह से ही मैच जीतते और हारते हुए हमने देखा है।
हम्म हम्म। जी। हम्म हम्म।
कोई चेज करके जीत रहा है, कोई डिफेंड करके जीत रहा है।
हम्म हम्म। हम्म हम्म हम्म।
तो इस कल का इस ये जो मैच होने वाला है, इस मैच में मुझे लगता है कि कोई भी जो टॉस जीतेगी ना, वो फिर हमको लगता है कि बैटिंग लेगी मेरे ख्याल से।
अच्छा जी।
हम देखते हैं भाई, वो जो विशेषज्ञ होंगे, कप्तान देखेंगे, पिच को परखेंगे, आ, उस हिसाब से लेंगे।
जी जी।
और कुछ आज भी नया रिकॉर्ड बने, इसी की उम्मीद हम करते हैं।
जी।
और इसी के साथ फिलहाल विदा लेते हैं, फिर अगले मैचेस में हम नजर आएंगे आप लोगों के बीच में। और तब तक के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, हमें हमें लाइक करिए, फिर कमेंट करिए, और अच्छे लगे तो फिर शेयर करिए। सभी को फिर एक बार नमस्कार।